कॉंग्रिस नेता और चंडिगर्ट से कॉंग्रिस के उमीदवार मनीश दिवारी ने बीजेपी को लेकर बड़ा दावा किया है कहा कि बीजेपी इस बार गेड़ सो के आसपा सीटों पर सिमट जाएगी वाई इंडिया गड़वंधन में प्रधान मंत्री के फेस के सवाल पर मनीश दिवारी ने कहा कि इसका जवाब बहुमत मिलने के बाद दिया जाएगा ये बड़ी जानकारी आपको दे दे पंजाब में बीजेपी निताओं का विरोध हो रहा है ये भी उन्होंने करेंगे बार नारा दे रही है कि 400 के पार कह रहे है कि चंडिगड भी जीतेंगे हम पंजाब में भी जादा सीटें जीतेंगे और इस बार पिछली बार के मकाबले भी हम जो है वो जादा जीत हासिल करेंगे डेड़ सो आ जाएं तो गनीमत होगी मुल्क का मोहल बदला हुआ है देखिए केरल टमिल नाडू करनाटक आंद्रपरदेश तेलंगाना महराष्ट्रा इनकी गिंती तो आके गुजरात से शुरू होती है वो भी थोड़ी बहुत तो इसलिए पूरा जो दक्षिन भारत है इनके खिलाफ विरोध में खड़ा हुआ है पंजाब में आप देखी रहे हैं कि भाजपा वालों को गाओं में नहीं घुसने देंगे यह जो मित्या है यह अपने आपको गुमराह करने की जो कोशेश है जो डिल्यूजन आइटस है इससे सियासत नहीं चलती बेरोजगारी आपके महंगाई जो इंकम इनिक्वालिटी बढ़ी है इस देश में पिछले दस वर्ष में वो बुन्यादी मुद्धे हैं जो लोगों के सामने हैं परदान मंतरी हम सीधा बता रहे हैं कि नरेंदर मोधी होंगे इंडिया लाइंस का परदान मंतरी चेहरा कौन होगा अरविंद केज़ी वाल होंगे राहूल गांदी ह होंगे मलकार जन खड़के होंगे जो उनके सीनियर पार्टियां थी चाहे ममता बनर जी हो नितिश कुमार हो वो पहले पीछे अट गये हैं यह कोई प्रेजिदेंशल फॉर्म अव गवर्मेंट है जो हमारी लोगतांतरिक प्रक्रिया है वो क्या प्रेजिदेंशल है हमारी लोगतांतरिक प्रक्रिया है कि पहले सांसद चुनते हैं चुने जाते हैं पर सांसद अपने नेता को चुनते हैं यह संसदिये प्रक्रिया है और अब बाद दुबाई की खुदरत के कहसे दुबाई काफ उठा है खबर है कि एक ही दिन में हुई साल भर की बारिश की वज़े से सडके शॉपिंग मॉल और एरपोर्ट तक ढूब गए हैं अचानक आई इस आफ़त की वज़े से उमान से भी दस से ज्यादा लोगों की मौत की खबर सामने आ रही है यह बड़ी जानकारी आपको देदें दुबाई में भीशन भारिश भयंकर भारिश हुई है जिसकी वज़े से लोग मुसीबत ने हैं दुबाई में रिकॉर्ड तोड़ बारिश तूट गया 75 साल का रिकॉर्ड एक ही दिन में साल भर की बारिश जूब गई सडकें जूब गई मौत रेगिस्तानी शहर में बारिश बरीकार ये दुबाई के सडकें हैं कोई समंदर नहीं ये दुबाई के माल हैं कोई दर्या नहीं ये दुबाई के चमचमाते एरपोर्ट हैं कोई जील नहीं लेकिन कुदरत ने ऐसा कहर वर पाया कि कहीं समंदर बन गया कहीं दर्या तो कहीं बारिश से बनी चील में बड़े-बड़े हवाई जहाज जूब गए दावा किया जा रहा है कि दुबाई में अचानक अतनी बारिश भी जितनी साल भर में नहीं होती यही वज़े है कि जहां बेध़ड़क होकर बड़ी-बड़ी गाडियां रखतार भरा करती थी वहां सहलाब अपना शक्ति परदर्शन कर रहा है आकड़े पताते हैं कि दुबाई में 88.9 मिलिमीटर भारिश रिकॉर्ड की जाती है लेकिन इस बार एक ही दिन यानि 24 खंटे में गुल 160 मिलिमीटर भारिश दर्ज की गई है बताया जा रहा है कि इस पारिश ने दुबाई में पिछले 75 साल का रिकॉर्ड दोस्त कर दिया है UAE यानि संयोग तरब अमीरात के राश्टी मौसम विज्ञान केंदर ने मंगलवार के सुबा दुबाई, अबुधाबी और शार्जा समेत कई हिस्सों के लिए चेतावनी जारी की थी दुबाई प्रशासन ने अचानक आई बाड की वजह से शहर की कुछ सड़कों से बचने के लिए सला भी जारी की थी इस बीच खबर ये भी है कि पडोसी देश ओमान में भी भारी बारिश की वजह से अचानक आई बाड कई लोगों की मौत की वजह बन गई उधर दुबाई में बारिश की वजह से खराब हुए हराग के पीछे लोग क्लाउड सीडिंग कराई जाने का आरोप लगा रहे हैं जबकि NCM यानि National Center of Metrology की तरफ से भी क्लाउड सीडिंग की खबर को पुक्ता किया गया है दरसल भीशन गर्मी से नेपटने के लिए और तापमान को गिराने के लिए दुबाई में कृतिम वर्षा कराई जाती है इस दौरान दुबाई प्रशासन की तरफ से लोगों को वारिंग भी जारी की जाती है लेगिन इस बार जो दुबाई में हुआ वो तमाम कयासों से इतर हुआ और इसका दर मुसलाधार बारिश हुई कि न एरपोर्ट बचे न शौपिंग मॉल न जलके और ना ही लोगों के आज गाने राम नवमी पर आयोध्या के मंदिर में विराजमान राम लला का हुआ दिववे सूरे तिलक चार मिनट तक करोणों भक्तों ने किये भवे दर्शन राम नाउमी के मौके पर आयोध्या के मंदिर में राम लला का किया गया विशेश अभिशेट पूरे देश में मनाया जा रहा है राम जनमोत्सव राम नावमी के मौके पर PM मोदी ने ट्वीट कर बढ़ाई दी है, आज पूरे देश में मनाया जा रहा है भगवान श्री राम का जनमोसव राम नौमी पर भगवान राम दिला के सूरे तिलक की मुखे मंतरी योगी आदितिनाथ ने बढ़ाई दी है बोले श्री राम के जन्मोसव पर हर तरफ उत्सहा का महौर सीम योगी आदितिनाथ ने राम नौमी के मौके पर गुरखनात मंदिर में किया हवन और कन्या पूजन कन्याओं को कराया गया भोच जमुकश्मीर में भी धूमधाम के साथ मनाया गया भगवान राम का जन्मोसव लाल चौक से राम धक्तों ने निकाली भगवान की शोभायात्रा चित्रकूट में भी राम नॉमी के उस्थव की भव्वे तयारी मत मंदिरों में राम जर्मोसव की मौके पर की गई भवे सजावट भगवान राम ने चित्रकूट में काटा था वनवास असम के नलभाड़ी में जुनाप रुचार के दुरान पीयाम मोधी ने राम नॉमी का जिक्र किया बोले 500 साल के बाद आयोध्या में मनाई जा रही दिव्वे राम नॉमी असम में पियम मोदी ने कहा हर जुरतमन तक सरकारी योजना का लाप पहुचाना ही एंडिये का है मकसद पास साल में गरीबों के लिए बनेंगे तीन करोड नए घर गुजरात के एंडबाद में गरी मंतरी अनुशाह ने आतंगवाद और नक्सलवाद पर बोला जबर्दर समला कहा 36 गड़ में बीजेपी सरकार बनी तो नक्सलवाद के खलाफ अभियान हुआते राजस्तान के मंतरी राजवर्दन सिंग्राथा और ने कॉंग्रिस पर साधा निशाना कहा है कि राजस्तान कहा है राजस्तान के मंतरी तो ने इंगर काण फर श्राप पर क्साम्तव्रों श्राथ में श्राचि Scr夏uğobject क्सकी और रह संदोünü जैंग्रों ये. मैं को ऑम झामःें ऐसी मूंह जैं विया मैं current उन्हcket आने इन्हाना को जोड़ग़्ग्स्तान